हेलो एवरीवन, ओ हेनरी की एक सुंदर रचना the last leaf, जो शॉर्ट स्टोरी है, लघु कहानी है, यह 1907 में उनके संग्रह the trimmed lamp and other stories में प्रकाशित हुई। The last leaf एक गरीब युवती झांसी की कहानी है जो निमोनिया के कारण गंभीर रूप से बीमार है। वह मानती है कि जब उसकी खिड़की के बाहर दीवार पर आईवी लता अपनी सारी पत्तियां खो देगी, गिर जाएंगी, तो वह भी मर जाएगी। हालांकि उसका पड़ोसी बेहरमन, एक कलाकार, दीवार पर एक पत्ता पेंट करके उसे बरगलाता है। झांसी ठीक हो जाती है। बेहरमन को पत्ती रंगते समय निमोनिया हो जाती है और वह मर जाता है। आइए सुने ये कहानी, अंतिम पत्ता, the last leaf. Sue और झांसी एक छोटे से फ्लैट में एक साथ रहती थी। वे एक पुराने मकान के तीसरे मंजिल पर रहती थी। झांसी नवंबर महीने में गंभीर रूप से बीमार पड़ गई। वह निमोनिया से पीड़ित थी और बिना हिले डुले अपने बिस्तर पर लेटी रहती थी। वह लगातार खिड़की से बाहर देखती रहती थी। उसकी सहेली सू बहुत चिंतित हो गई। उसने डॉक्टर को बुलाया। डॉक्टर ने अपनी पूरी कोशिश की। प्रतिदिन वह आता रहा, फिर भी झांसी की स्थिति में कोई सुधार नहीं हुआ। डॉक्टर ने पुष्टि की कि झांसी जीने को तैयार नहीं है, इसलिए दवाओं का उसके ऊपर कोई असर नहीं होने वाला। सू ने झांसी को अपने आसपास की चीज़ों में दिलचस्पी लेने के लिए अपना पूरा प्रयास किया। उसने कपड़े और फैशन के बारे में बातचीत की, फिर भी झांसी कोई प्रतिक्रिया नहीं करती थी। वह अपने बिस्तर पर बिना हिले डुले लेटी रहती थी। सू अपना ड्राइंग बोर्ड कमरे में ले आई और पेंट करने लगी। अचानक सू ने झांसी को कुछ फुसफुसाते हुए सुना। वह तेजी से बिस्तर पर गई और झांसी को पीछे की ओर से गिनती गिनते हुए सुना। वह खिड़की से बाहर देख रही थी। बारह। कुछ देर, देर बाद उसने फुसफुसाया, ग्यारह, फिर दस, और इसी तरह से उल्टी गिनती गिन रही थी। उसने एक पुरानी आईवी लता को खिड़की के सामने वाली ईंट की दीवार पर आधा ऊपर चढ़ते देखा। साथ ही लता तेज हवा में अपने पत्ते गिरा रही थी। झांसी बहुत उदास थी।
उसने एक विचार किया कि जब आखिरी पत्ता गिरेगा तो वह मर जाएगी। इसके अलावा उसने सूप को पीने से भी इनकार कर दिया। बाद में सू ने जानसी के प्रति बड़ा स्नेह दिखाने की कोशिश की। सू ने उससे कहा कि वह नहीं मरेगी। उसने पर्दे को खुला रखा क्योंकि उसे पेंटिंग पूरी करने के लिए रोशनी की जरूरत थी। वह उस पेंटिंग को बेचकर अपने लिए पैसे कमाना चाहती थी। सू ने जानसी से आग्रह किया, निवेदन किया, विनती की कि वह खिड़की से बाहर न देखे। साथ ही उसने जानसी से कहा कि वह नहीं मरेगी, उसे अपने दोस्तों के लिए जीना है। इसके अलावा जानसी के बिना सू अकेली हो जाएगी इत्यादि समझाने की कोशिश की, लेकिन जानसी को यकीन था कि आखिरी पत्ता गिरते ही वह मर जाएगी। उसने कहा कि आखिरी पत्ता गिरने के बाद वह सो जाएगी और हमेशा के लिए सो जाएगी। सू अपनी सहेली की हालात को देखकर बहुत चिंतित थी, वह बेबस थी। सू एक साठ वर्षीय पेंटर से मदद लेने के लिए नीचे भूतल पर गई और उस पेंटर का नाम बेहरमन था। उसका पूरा जीवन भर का सपना था एक उत्कृष्ट रचना करना, उत्कृष्ट कृति को चित्रित करना, पेंटिंग करना। सू ने अपने मित्र की दशा बेहरमन को बताई। उसने खाने से मना कर दिया और लगातार खिड़की से बाहर देखती रही। वह यह घोषणा करती है कि आखिरी पत्ता गिरने के बाद वह जीवित नहीं रहेगी। तो फिर दोनों ने जानसी की मूर्खता के लिए निंदा की। हालांकि वह जानसी के लिए आखिरी पत्ते को रंगने के लिए तैयार हो गया, सहमत हो गया ताकि वह ठीक हो सके। जानसी अगली सुबह उठी। उसने आश्चर्य से देखा कि आखिरी पत्ता तूफान से भी बच गया और वह लता से चिपकी हुई थी। यह शाम को आए एक तूफान से भी बच गई थी पत्ती। इस घटना ने जानसी की आंखें खोल दी। उसने अपनी सहेली से इतना अनुत्तरदायी और उदास होने के लिए क्षमा प्रार्थना की। उसने महसूस किया कि मृत्यु के बारे में सोचना पाप है। To think about death is sin. फिर उसने कंघी की, सूप पिया और जीने की इच्छा की। डॉक्टर आए और उसके स्वास्थ्य में सुधार के बारे में बताए। उन्होंने कहा कि वह जल्द ही ठीक हो जाएगी क्योंकि उसके जीने की इच्छा वापस आ गई है। सू बेहरमन से मिलने गई। वे केवल दो दिन बीमार थे।
लेकिन गीले और ठंड में बाहर रहने के कारण निमोनिया से उसकी मृत्यु हो जाती है। सू यह समाचार जानसी को बताती है, उसे लता से चिपकी हुई आखिरी पत्ती को देखने के लिए कहती है। वह इस सच्चाई को प्रकट करती है कि यह पुराने कलाकार बेहरमन की उत्कृष्ट कृति थी। वह हमेशा एक उत्कृष्ट कृति का निर्माण करना चाहता था, लेकिन कभी भी उसे बनाने के अपने प्रयास में सफल नहीं हो पाया। हालांकि वह अपने इस अवसाद से उबरने में दीवार पर एक पत्ती को चित्रित किया और पूरा दमखम लगाया। इस प्रकार वह भीगने और ठंड में बाहर रहने के कारण निमोनिया से मर जाता है। कहानी हमें यह शिक्षा देती है कि हमें जीवन में कभी भी जल्दी उम्मीद नहीं खोनी चाहिए। यह हमें सच्चे दोस्ती का मतलब भी सिखाती है। बेहरमन ने अपना जीवन बलिदान कर दिया ताकि उसका दोस्त आशा न खोए और बीमारी से उबर सके। यह हमें दयालु और मददगार होने का महत्व भी सिखाती है। आपने इतने ध्यान से हमें सुना, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत साधुवाद, धन्यवाद। Thanks everyone of you.